प्रिय साथियों नमस्कार। उद्योग जगत कार्यक्रम में मैं प्रभात मिश्र आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। साथियों, जैसा कि हमारे इस कार्यक्रम का सदैव से ये उद्देश्य रहा है कि हम उद्योग से जुड़ी हुई जो जानकारी है वो आप तक पहुँचाएँ और उसमें ये बात भी समाहित हो कि उद्योग और हमारे मानव जीवन में क्या परस्पर संबंध है, चाहे वो रोज़गार के संबंध में हो, चाहे अर्थव्यवस्था को लेकर के हो, चाहे अन्य किसी भी प्रकार की ऐसी आवश्यकता जो इन माध्यमों से पूरी होती हो। तो उद्योग आज के आधुनिक समाज की वो रीढ़ है जिससे हम चल रहे हैं और इसमें नाना प्रकार के विषय समाहित हैं, चाहे वो स्टील उद्योग की बात कर लें, चाहे लघु उद्योग की बात कर लें, चाहे चमड़े के उद्योग के बारे में बात कर लें, चाहे और किसी भी सूक्ष्म एवं लघु इकाई की हम बात कर लें। ऐसे ही एक प्रमुख क्षेत्र की हम आज यहाँ पे आपके समक्ष हम बात रखने आए हैं और वो क्षेत्र है प्लास्टिक का। आप सभी जानते हैं कि प्लास्टिक का हमारे दैनिक जीवन में कितना महत्वपूर्ण रोल है, उसकी भूमिका है। आज ऐसे ही एक भूमिका को हम दर्शकों के सामने लेके आए हैं और इस पर जानकारी देने के लिए हमारे साथ उपस्थित हैं हमारे स्टूडियो में बीपी पात्रो जी, जो निदेशक एवं प्रमुख हैं छत्तीसगढ़ के। पात्रो साहब, आपका हमारे स्टूडियो में स्वागत है।
नमस्कार।
हम अपनी चर्चा की जो शुरुआत है पात्रो साहब, इस बात से करेंगे कि जो प्लास्टिक की जो बात है और प्लास्टिक का आज हमारे जीवन में बहुत ही एक महत्वपूर्ण, एक कारगर उसकी भूमिका हो गई है और उस भूमिका को संपादित करने के लिए आपका जो सीपेट संस्थान है वो एक महत्वपूर्ण मार्गदर्शन की भूमिका में है, मार्गदर्शक की भूमिका में है।
जी। जी। जी।
इसमें हम अपनी चर्चा की जो शुरुआत है वो इसके एक मौलिक जो उद्देश्य हैं आपके संस्थान के, उसको लेकर के करना चाहेंगे।
जी। जी। जी।
क्या है सीपेट?
आ, मैं पहले तो मैंने CIPET की तरफ से यहाँ सारे हमारे जो दर्शक हैं इन सब सबको इस प्रोग्राम में अभिनंदन करता हूँ और इस प्रोग्राम के द्वारा ये लोगों को ये मैसेज देना हम चाहते हैं कि जो CIPET है ये Central Institute of Petrochemicals Engineering and Technology है।
जी।
भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स के तहत department of chemicals and petrochemicals के तहत हमारे मुख्यालय चेन्नई में 1968 को स्थापित हुआ और अलग-अलग राज्यों की जैसे जैसे डिमांड हुई इस संस्थान की विस्तार हुआ।
जी।
इसी क्रम में 2016 में छत्तीसगढ़ राज्य में भारत सरकार और छत्तीसगढ़ सरकार राज्य शासन मिलके CIPET केंद्र की स्थापना की बनी, स्थापना हुई।
जी जी।
इसकी प्रमुख उद्देश्य ये रहा कि जो प्लास्टिक उद्योग की उद्योगीकरण करना और जो तकनीकी जानकारी प्रोवाइड करना और तकनीकी man power skilled man power provide करना, इस उद्देश्य से ये यहाँ पे बना। इसका और एक प्रमुख उद्देश्य ये है कि रोज़गार मुहैया कराना लोगों को, जो हमारे छात्र है, जो हमारे यहाँ के छात्र छात्रा हैं, कोई ग्रेजुएशन करना चाहता है, कोई डिग्री करना, बीटेक करना चाहता है, डिप्लोमा कोर्सेस है CIPET यहाँ पे कंडक्ट करवाती है।
जी। जी।
इसके अलावा जो छात्र ऐसे हैं जो वंचित वर्ग है हमारे समाज की, जो टेंथ फेल है, एट्थ फेल है, उन बच्चों के लिए भी एक रोज़गार का प्रायोजन करना, एक रोज़गार उनको मुहैया करना, ये मेन हमारा ऑब्जेक्टिव रहा है, उद्देश्य रहा है।
जी।
इसके साथ साथ जो इंडस्ट्री है, जो प्लास्टिक इंडस्ट्री की बात आपने कहे, कोई भी प्लास्टिक इंडस्ट्री के लिए सस्टेनेबिलिटी के लिए आ, उसकी जो कुशल कारीगर की अवेलेबल होना और जो तकनीकी ज्ञान है वो अवेलेबल होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म। जी।
तो CIPET Raipur छत्तीसगढ़ राज्य में ये मुहैया करवाता है और इससे जग उद्योग जगत का, प्लास्टिक उद्योग का आगे बढ़ने का संभावनाएं तय है।
संभावनाओं की जो बात आपने कही पात्र साहब, उसमें एक रोज़गार का जिक्र किया आपने।
जी।
रोज़गार की जब हम बात करते हैं तो हमारे विशाल भूभाग और जनसंख्या वाले देश में रोज़गार एक बहुत ही कठिन चुनौती है।
जी।
और अनेकों बार ये देखने में आता है कि यदि व्यक्ति को यदि कौशल शिक्षा दे दी जाए, स्किल एजुकेशन की शिक्षा दे दी जाए, तो वो कई बार अपने रोज़गार को प्राप्त कर लेता है।
जी। जी।
और संस्थानों की जहाँ तक बात है, कई प्रकार से हम देखने में आया है कि संस्थान जो हैं वो अपनी भूमिका को बहुत अच्छे से निष्पादित कर रहे होते हैं, लेकिन जानकारी के अभाव में कई बार वहाँ पे जो व्यक्ति है वो नहीं पहुँच पाता है।
जी। जी। जी।
तो आपकी जो गतिविधियाँ हैं सिपेट की, वो प्लास्टिक के क्षेत्र में आप लोगों ने कुछ लक्ष्य रखा होगा, कुछ आप लोगों ने सोचा होगा कि हम इस योजना से यदि हम चलें तो हम जैसे छत्तीसगढ़ हमारा जो राज्य है वहाँ पे हम इस लक्ष्य को पूरा कर लेंगे।
जी। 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 जी।
तो अभी वर्तमान में सीपेट ने ऐसी कोई कार्य योजना बनाई है जिसके अंतर्गत हमारे छत्तीसगढ़ के युवाओं को और छात्रों को इस प्रकार की सुविधा का लाभ मिल सके?
हाँ, इस क्रम में हम ये जानकारी देना चाहते हैं कि हमारे इस CIPET Raipur केंद्र में अभी फ़िलहाल में दो डिप्लोमा कोर्स चल रहे हैं और एक पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा प्रोग्राम है, बीटेक प्रोग्राम है एवं इसके अलावा हम कौशल शिक्षा जो स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग है, राज्य सरकार की भी इसमें काफ़ी भूमिका रही है और केंद्र सरकार की भी भूमिका है।
जी। हम्म।
तो इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो हमारे ए आई सी टी अप्रूव्ड ये कोर्सेस है, ये सारे प्रोग्राम की एक कैपेसिटी है, इनटेक कैपेसिटी है और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हम सारे जिलाओं में, 28 जिलाओं में हम इसके प्रचार प्रसार करते हैं।
जी।
सारे सरकारी ऑफिसर्स, कलेक्टर ऑफिस से लेके एजुकेशन डिपार्टमेंट है, स्कूल्स है, कॉलेजेस है, पॉलिटेक्निक है, सारे ऑर्गेनाइ इंस्टीट्यूशन को हम पत्र के द्वारा एवं ईमेल के द्वारा इसकी जानकारी देते हैं और उनके जो छात्र छात्रा है वहाँ पे है वो इस प्रोग्राम की लाभ लेते हैं।
जी।
इसके अलावा हम सेमिनार, वेबिनार, इनप्लांट ट्रेनिंग, उस कॉलेज में जाके हम लोग प्रेजेंटेशन भी करते हैं, इस कोर्स की जानकारी देते हैं, सो that ये कोर्स में उनसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रवेश हो।
जी जी। हम्म। जी, जैसे शिक्षा की जो बात है आपने कही, तकनीकी शिक्षा जो है आप लोग मुहैया कराते हैं अपने संस्थान के द्वारा।
जी। जी।
जैसा कि देखने में आता है कि तकनीकी जो है वो क्षण प्रतिक्षण बदल रही है, बहुत ज़्यादा उसमें एक तरह से अपडेट्स आ रहे हैं।
जी। जी।
अभी वर्तमान में जिस प्रकार की भी जो अपडेट्स हैं प्लास्टिक के इंडस्ट्री में या प्लास्टिक टेक्नोलॉजी में, तो हमारे जो छत्तीसगढ़ का जो परिप्रेक्ष्य है, यहाँ की जो भौगोलिक स्थिति है, यहाँ की जो औद्योगिक स्थिति है, उसमें आप कितनी संभावनाएँ देखते हैं सीपेट की?
जी। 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 आ, जैसे आपने उद्योग जगत की आ, मतलब अपडेशन की बात कहे, इसमें हम ये ऐड करना चाहते हैं कि प्लास्टिक उद्योग एक ऐसे उद्योग है जो कि क्षण प्रतिक्षण नए नए संभावनाएं, नए नए वस्तुएं इसमें डेवलप होते हैं।
जी। जी। जी।
प्लास्टिक के मतलब अभी कॉमन मैन के जानकारी में पॉलीथीन बैग मतलब आता है, उनको जानकारी है, लेकिन ये नहीं जानकारी है कि मिसाइल भी बिना प्लास्टिक का नहीं बन सकते हैं, एरोप्लेन बिना प्लास्टिक का नहीं चल सकता है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री बिना प्लास्टिक का नहीं हो सकता है।
जी। बिल्कुल। जी।
आज हम कोई मॉल में जाते हैं, वहाँ जितने भी पैकेजिंग सिस्टम हम देखते हैं वहाँ सारे अलग-अलग प्लास्टिक है, मल्टी लेयर प्लास्टिक्स है, स्पेशलिटी प्लास्टिक्स है, इंजीनियरिंग प्लास्टिक की उपयोग हो रहे हैं।
जी। हम्म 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 हम्म
तो इन सब प्लास्टिक जैसे जैसे डेवलप मटेरियल डेवलपमेंट होता है, उसका तकनीकी भी डेवलपमेंट होता है।
जी।
जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम है, उसमें इंजीनियरिंग इंजेक्शन मोल्डिंग है, ब्लो मोल्डिंग है, एक्सट्रूशन है, ये सारे सिपेट संस्था में सबसे जो अपडेटेड मशीनरी है, उन उस अपडेटेड मशीनरी और तकनीकी दोनों की यहाँ हमारे पास ये अवेलेबल है और उस उपलब्ध है।
हम्म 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 उपलब्धता है।
इन मशीनरी के द्वारा हम प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देते हैं ताकि इंडस्ट्री में जब हमारे ट्रेंड प्रशिक्षित कैंडिडेट जाते हैं उनको वहाँ जाके कोई तकलीफ नहीं होता है और नए से नए मशीन हमारे पास अवेलेबल है।
हम्म जी जी।
ये सब केंद्र सरकार की माने सहायता से सारे सिपेट सेंटर में, भारत सारा में जितने भी सिपेट सेंटर, करीब करीब 40 सेंटर है, हर जगह में सबसे लेटेस्ट अपडेटेड मशीनरी और टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, अवेलेबल।
हम्म हम्म अवेलेबल है। जैसे हम पात्र साहब बात करें छत्तीसगढ़ की, तो हमारे छत्तीसगढ़ में एक सुदूर यदि ले लें उत्तर छत्तीसगढ़, तो वाड्रफ नगर ले लें, और हम सुदूर दक्षिण छत्तीसगढ़ में हम कोंटा की बात कर लें, तो यदि हम ये कल्पना करें कि बैकुंठपुर का कोई जो है छात्र या कोई इच्छुक व्यक्ति आपके CIPET में शामिल होना चाहता है, CIPET के पाठ्यक्रम को स्वीकार करना चाहता है और अपने कैरियर को बनाना चाहता है, रोज़गार प्राप्त करना चाहता है, तो उसे किस प्रकार की प्रक्रिया से गुजरना होगा?
जी। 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 छात्र हैं।
क्योंकि ये दूरस्थ क्षेत्र हैं, वनांचल क्षेत्र हैं।
हाँ। इसमें हम ये जानकारी देना चाहते हैं कि हमारे जो पाठ्यक्रम है, जो लॉन्ग टर्म दीर्घावधि के पाठ्यक्रम है, डिप्लोमा प्रोग्राम है, बीटेक है, इसमें जब स्टूडेंट की चयनित हो जाते हैं, यहाँ रहने की सारा सुविधाएं हैं। छात्र और छात्राओं के लिए अलग अलग छात्रावास की सुविधाएं हैं।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
310 बेडेड बॉयज़ हॉस्टल है और 200 बेडेड गर्ल्स हॉस्टल है, कैंपस के अंदर है और बड़े ही माने रीजनेबल कॉस्ट में यहाँ बच्चे रह सकते हैं।
अच्छा। अच्छा अच्छा। अच्छा।
और इसके अलावा बच्चों को कैंपस के अंदर ही प्रैक्टिकल और थ्योरी प्रोग्राम होता है, ट्रेनिंग होता है।
जी।
उसके बाद उनको इंडस्ट्री में प्लेसमेंट CIPET करवाता है। और हम ये प्रयास करते हैं कि 100 परसेंट बच्चे जो इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं, प्लास्टिक इंडस्ट्री में, आइदर ये हमारे भारतवर्ष के अंदर या कोई अगर बाहर भी जाना चाहते हैं, वहाँ भी हम हमारा कॉन्टैक्ट्स है, उस इस कॉन्टैक्ट के थ्रू हम उनका प्लेसमेंट करवाते हैं।
अच्छा। जी जी। तो एक छात्र या छात्रा के लिए प्लेसमेंट की जो संभावनाएं हैं वो किस क्लास से शुरू हो जाती हैं? क्या वो दसवीं के बाद भी अपने कैरियर का चयन कर सकता है अपने CIPET में?
CIPET में हमने जैसे बताया तीन टायर की क्वालिफिकेशन है। अभी नेशनल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है, सारे शिक्षाओं को दस भाग में विभक्त किया गया है।
जी।
जो लेवल वन टू थ्री फोर है वो स्किल एस क्यू एफ का जो प्रोग्राम है वो टेंथ और डिप्लोमा तक है, और डिप्लोमा वालों को जो है वो लेवल फाइव में है, और बीटेक वाले जो है वो सेवन और एट में है, और नाइन टेन जो है वो पीएचडी है।
अच्छा। अच्छा।
तो हमारे यहाँ पे बीटेक तक प्रोग्राम है और इन छात्रों को हम जैसे बताया कि एट्थ फेल भी अगर कोई बच्चा है वो भी इंडस्ट्री में उसका जगह है।
अच्छा।
वो मशीन ऑपरेटर के हिसाब से, असिस्टेंट मशीन ऑपरेटर के हिसाब से, जो स्किल्ड वर्कर होते हैं आज उनका, आज हम अगर कोई जैसे बोलते हैं कोई मशीन में लोडिंग करता है उसका भी कुछ स्किल होनी चाहिए, क्योंकि जो मशीनरी है वो बहुत कॉस्टली मशीनरी और प्रिसीशन मशीन है।
जी। जी जी। स्किल होना चाहिए। जी जी। जी जी।
अगर कोई अनट्रेंड अनस्किल्ड पर्सन उसको चलाएगा उसका प्रोडक्टिविटी जितना होना चाहिए वो नहीं होता है।
नहीं होता है।
इसलिए भारत सरकार ने ये बताया है कि जितने भी इंडस्ट्री में एम्प्लॉयमेंट हो गए सबका कुछ ना कुछ स्किलिंग होना चाहिए।
हम्म हम्म।
तो यहाँ हमारा क्लास एट से लेके बीटेक तक रायपुर सेंटर में अवेलेबल है।
जी जी जी।
जी।
ये जो वैश्विक व्यापार की हम जब बात सुनते हैं, करते हैं, आज पूरा विश्व जो है एक इतने नज़दीक आ गया है टेक्नोलॉजी के कारण और ट्रेड के कारण भी, व्यापार के कारण।
जी। जी।
तो ऐसे समय में सीपेट जो है ओवरसीज़ जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो अवसर हैं, उसमें किस प्रकार की दक्षता देखता है? मतलब बच्चे जो आपके यहाँ संस्थान में ज्वाइन करेंगे या एडमिशन लेंगे तो उसमें किस प्रकार की खुद में संभावनाएं होनी चाहिए?
जी।
क्या उसे भी खुद कुछ तैयारी के साथ आना होगा? उसकी भी कोई एक मानसिक तैयारी होनी चाहिए मेरे ख्याल से।
हाँ, जैसे ये वैश्विक संभावनाएं हैं, ये बहुत अच्छा प्रश्न आपने उठाया है।
जी।
वैश्विक संभावनाएं को देखते हुए हमारे जो भारत में प्रशिक्षित कुशल और कौशल जो कारीगर है या जो ट्रेंड मैन पावर है, ये काफ़ी कम माने वैल्यू पे फॉरेन में भी एंगेज होते हैं।
जी। हम्म, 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 जी।
इसको ध्यान में रखते हुए सिपेट बाहर में 18 देशों में, 18 से 20 देशों में यूनिवर्सिटी के साथ टाई अप किया है।
अच्छा, अच्छा।
जिस टाई अप के दौरान हमारे यहाँ से बच्चे वहाँ जाते हैं, वहाँ ट्रेनिंग लेके वहाँ का रिक्वायरमेंट के हिसाब से ट्रेनिंग लेते हैं, वहाँ से लोग आते हैं, यहाँ ट्रेनिंग देते हैं।
हम्म। जी।
तो हमारे बच्चों का और स्टाफ का जो फैकल्टी का फॉरेन जो जाना आना, ये इससे हमारे बच्चों को जॉब अपॉर्चुनिटी में भी बहुत सहायता होता है।
बहुत सहायता मिलती है।
जी।
तो ये जो सहायता का जो क्रम है, जैसे हम यदि एक नए उन्मेषी की हम बात कर रहे हैं, नए आगंतुक की बात करें कि जो प्लास्टिक में अपनी शुरुआत करना चाहता है, तो वो यदि किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की यदि वो कल्पना कर रहा है मान लीजिए, तो वो किस प्रकार से वो अपने आप को मतलब संभावनाओं को तलाशे या किस प्रकार से संसाधनों को मतलब अपने साथ कैरी करे ताकि वो एक प्लास्टिक इंडस्ट्री, ये तो रोज़गार की आपने बात बताई, यदि कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति स्वरोजगार के क्षेत्र में किसी प्रकार का डालना चाहता है सूक्ष्म लघु उद्योग, तो क्या उसमें भी आपका संस्थान कुछ गाइड करता है क्या?
जी। जी, हाँ, स्वरोजगार। जी, जी, जी। आ, हमारा एक बहुत प्रमुख लक्ष्य है कि जो बच्चे इस स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग या डिप्लोमा या बीटेक करें कि उनमें से करीब करीब हमारा जो मतलब स्टैटिस्टिक्स के अनुसार 10% जो स्टूडेंट है वो अपना स्वरोजगार करते हैं।
जी। जी। अच्छा, अच्छा।
आज जैसे भारत सरकार और विभिन्न राज्य सरकार ने स्टार्टअप इंडिया का जो माने कंसेप्ट करे हैं, हम 1990 से ये स्टार्टअप इंडिया को हम प्रोत्साहन दे रहे हैं।
जी, जी।
इसको ऐसे हम लोग करते हैं, जो बच्चे हमारे पास आउट होते हैं और इंडस्ट्री में जाके दो साल, तीन साल, पाँच साल काम करते हैं, फिर वो अपने शहर में आना चाहते हैं।
हम्म।
आने के बाद उनमें से दो तीन मिलके एक कुछ इंडस्ट्री करने का उनको एक्सपीरियंस हो जाता है, तजुर्बा होता है, तो अपने आके यहाँ अपने लोग वो लोग आके सिपेट के जो फैसिलिटीज़ है हमारे पास, जैसे हम पहले भी बताए, हमारे पास सबसे अपडेटेड प्लांट एंड मशीनरी है हर एक प्रोसेस के ऊपर, इंजेक्शन मोल्डिंग हो, ब्लो मोल्डिंग हो, एक्सट्रूशन हो, तो उसके लिए वो लोग प्रोडक्ट डेवलपमेंट करने का एक प्रक्रिया होता है।
जी जी। हम्म। अच्छा अच्छा।
जैसे कोई प्लास्टिक प्रोडक्ट हो, उसमें चार स्तर होता है।
हम्म हम्म। जी।
एक तो प्रोडक्ट का डेवलपमेंट, डिज़ाइन डेवलपमेंट करना, उसके लिए एक मोल्ड या डाई बनाना, फिर उसको प्रोडक्शन करना, प्रोसेस सिलेक्शन करना और प्रोडक्शन करना, फिर उसकी गुणवत्ता निरीक्षण करना और उसको टेस्टिंग करना।
जी जी। जी जी। जी।
ये चारों चीज़ हम एक रूफ के अंडर प्रोवाइड कराते हैं।
जी।
तो जो एंटरप्रेन्योर है, जो उद्यमी है, अगर वो इंडस्ट्री बनाने का मन में उसका डिसीजन लेता है, उसको सिपेट बहुत सारे प्रोत्साहन देता है और हमारे फैसिलिटीज़ में वो पहले प्रोडक्ट बना के मार्केट में जाके उसको मार्केटिंग करता है।
हम्म हम्म।
फिर जब वो देखता है कि अपना इंडस्ट्री लगा सकता है, हम उनको ये भी सर्टिफिकेशन करवाते हैं प्रोडक्ट टेस्टिंग करके, ताकि वो इंडस्ट्री बनाने में उसको लोन लेने में मदद मिले।
मदद मिले।
जी।
इसमें उत्पाद के चयन की एक बात आती है। उत्पाद चयन जो है एक बहुत ही हमारे यहाँ एक गंभीर चुनौतीपूर्ण कार्य है, क्योंकि जब उत्पाद का वो जब चयन करता है तो देखने में ये आता है कि हमारे यहाँ एक बाज़ार और एक कहना चाहिए पहले से जो लोग हैं लगे हुए हैं, उनकी एक अपनी मार्केट स्ट्रेटजी बन जाती है, उनकी एक मार्केट में एक मोनोपोली जैसी हो जाती है और वो अपनी अंडरस्टैंडिंग से काम करते रहते हैं।
ठीक, सही आपने बोला। जी। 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 जी।
लेकिन जब कोई नया व्यक्ति वो आता है तो उसको ये महसूस होता है कि यहाँ पहले से बहुत सारे पहले दीवारें बनी हुई हैं जिसको उसे भेदना है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि केवल उद्यम शुरू कर देना ही काफ़ी नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
उद्यम में जैसे सरकार ने कई बार संरक्षण देने के लिए लघु उद्योगों को कुछ ऐसे नीति नियम बनाए कि हम उनके द्वारा जो खरीदे गए जो उत्पाद हैं उसको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, हम उसके उत्पाद को हम स्वयं खरीद लेंगे।
जी। हाँ। जी।
तो क्या आप ऐसा कुछ बताएंगे हमारे दर्शकों को कि इस प्रकार के जब उद्योग कोई व्यक्ति लगाता है, नया व्यक्ति जिसका कोई बैकग्राउंड नहीं है, जिसकी कोई पृष्ठभूमि नहीं है, तो क्या उसके उत्पाद खरीद लिए जाएंगे या उनके उत्पादों को संरक्षण मिलेगा?
जी। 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 जी।
इस प्रकार की कुछ जानकारी यदि हो तो आप बताएं।
इस क्रम में हम ये बताना चाहेंगे कि आज की भारत की जो मार्केट है वैश्विक लेवल पे, आज हमारे ये एक सारा विश्व में भारत एक बहुत बड़ा कमर्शियल मार्केट है, जहाँ जितने भी प्रोडक्ट हम बनाएंगे और उसका खपत होता है।
जी। जी। बिल्कुल।
और अभी केंद्र सरकार की बहुत सारे ऐसे मतलब का माने डिसीजन, पॉलिसी डिसीजन के कारण बहुत बड़े-बड़े मल्टीनेशनल इंडस्ट्री भी आज इंडिया में आ रहे हैं।
जी।
तो मेरा ये कहना है कि हमारा अगर कोई उद्यमी यहाँ पे कोई प्रोडक्ट बनाने का और सही तरीके से करना चाहे तो उसके लिए मार्केट की कमी नहीं है, मार्केट बहुत है।
जी।
फिर भी आज आप छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में अगर हम कहना चाहेंगे, यहाँ जो हमारे राज्य सरकार की जो भी क्रय होता है, जो भी जिन पदार्थ की क्रय होता है।
जी।
आज हमारे जानकारी के अनुसार उतना इंडस्ट्री हमारे यहाँ पे नहीं है।
नहीं।
तो मेरे लिए मैं मैं सोचता हूँ कि अगले एक दस डेकेड के लिए यहाँ पे इंडस्ट्री जो भी लगेगा उसमें आ, कोई मतलब तकलीफ़ नहीं होगा।
जी जी। तो ये जो आपने अभी जो बात बतलाई पात्रो साहब, उसमें एक बात और समझ में आती है कि सरकार के स्तर पर, विशेषकर केंद्र सरकार की हम यदि बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की भी जो योजना, उन्होंने जो एक विजन दिया है कि मेक इन इंडिया स्टार्टअप की जो बात आपने जो बात बतलाई, तो उसमें केंद्र सरकार जो है कुछ ऐसे पैकेजेस भी दे रही है।
यस हाँ हाँ जी जी।
जैसा अभी कोविड का समय चल रहा है तो ऐसे पीरियड में क्या कुछ नए जो उद्यमी हैं जो अभी आना चाहते हैं उनको कोई छूट है, कोई सब्सिडी भी है क्या इस CIPET के क्षेत्र, CIPET के द्वारा कुछ यदि उपलब्ध कराई जाती हो ऐसी कोई जानकारी या ऐसी कोई तकनीक, या इस क्षेत्र में कुछ हम लोग ऐसा काम कर सकते हैं क्या? क्योंकि उद्योग में आप ये तो ज़रूर मानते होंगे कि सब्सिडी के बगैर किसी उद्योग का खड़ा हो पाना थोड़ा संभव नहीं है, तो कुछ ऐसी भी संभावनाएं हम तलाश सकते हैं क्या?
हम्म। <coughs> जी। इसमें आ, हम ये बताना चाहेंगे कि केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार मिलके अभी छत्तीसगढ़ में प्लास्टिक उद्योग के लिए प्लास्टिक पार्क की संरचना की है।
जी। अच्छा, प्लास्टिक पार्क।
प्लास्टिक पार्क जिसमें <coughs> जो प्लॉट है, ज़मीन है, वो राज्य सरकार बहुत ही कम दाम में दे रहे हैं।
जी। अच्छा अच्छा।
और एक प्लास्टिक पार्क के अंदर <coughs> एक प्लास्टिक पार्क के अंदर सारे सुविधाएँ मुहैया करा रहे हैं।
अच्छा, एक छत के नीचे मतलब
हाँ, उनको सब्सिडी जो माने राज्य सरकार की नीति के अनुसार सब्सिडी भी उनको मिल रहा है।
मिल रहा है।
तो ये एक बड़ी प्रोत्साहन है प्लास्टिक उद्योग को आगे बढ़ाने के लिए।
जी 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 जी। क्योंकि संरक्षण के बगैर आप समझ ही रहे हैं कि लघु उद्योग का और विशेषकर आपके इस प्लास्टिक के क्षेत्र में बढ़ना संभव नहीं है।
<coughs> जी। जी।
तो ये जो आ, मानकों की बात होती है आ, आपकी CIPET में या जिस प्रकार की भी जो पैरामीटर्स हैं, हमने टेक्नोलॉजी की भी बात कही है, अभी मुख्यतः किस प्रकार की योग्यता आ, एक उद्यमी को अभी हासिल करने की ज़रूरत है?
जी।
आपको क्या लगता है, आप किस प्रकार का एक मतलब संदेश देना चाहेंगे जो नए उद्यमी बनना चाहते हैं?
जो नए उद्यमी बनना चाहते हैं, हम ये बोलना चाहेंगे कि आज कंपटीशन जो है वो क्वालिटी को लेके है, कॉस्ट गुणवत्ता को लेके है।
अच्छा, गुणवत्ता को लेकर के है।
कॉस्ट आज हम अगर कोई सामान पहले हम पहले आयात करते थे अलग अलग जगहों से, चाइना से हमारा सामान जो यहाँ पे ज़रूरत पड़ता है वो चाइना से बन के आता है, लेकिन हम लोग वहाँ से क्यों खरीदते हैं?
जी बिल्कुल।
क्योंकि उस वहाँ पे मास प्रोडक्शन होता है और वो सस्ते में आता है।
हम्म, सस्ते में
तो वैसे कंसेप्ट अगर हम यहाँ पे करें, मास प्रोडक्शन करें और उसी चीज़ को सस्ते में दें और क्वालिटी मेंटेन करें, तो कोई भी उद्यम आगे सस्टेनेबिलिटी हो सकता है।
हो सकता है।
तो क्वालिटी और उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है और भार राज्य सरकार का एक नीति मैं चाहूँगा कि होना चाहिए कि जो हमारे राज्य के अंदर जो उद्योग है उनको प्रोत्साहन मिले और उनसे जो वस्तु तैयारी करते हैं वो खरीदे, तो उससे हमारा इंडस्ट्री भी ग्रोथ होगा और क्वालिटी भी मेंटेन होगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी जी। हम पुनः पात्र साहब सिपेट के उस विषय पे हम आएंगे जिस पे हमने चर्चा की, हमने जो शुरुआत की थी कि जब आपका संस्थान शिक्षित करता है छात्रों को, छात्र छात्राओं को और व्यक्तियों को, तो उसमें एक माध्यम माध्यम की बहुत बड़ी भूमिका है, जो मीडियम है हमारा, विशेषकर हमारा क्षेत्र जो है, हम एक हिंदी प्रदेश है, है ना, और हमारे यहाँ विभिन्न प्रकार की भाषाएं भी बोली जाती हैं।
जी। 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 हिंदी प्रदेश है।
लेकिन हम ये सोचते हैं कि जब आप रीजनल लैंग्वेज में, जैसे छत्तीसगढ़ी अब हमारी भाषा भी बन चुकी है, तो क्या इन माध्यमों से भी आप लोग कुछ शिक्षित प्रशिक्षित करने की कोशिश कर रहे हैं क्या?
जी। हमारा जो शिक्षण होता है प्लास्टिक टेक्नोलॉजी के ऊपर, वो बीटेक हो, डिप्लोमा हो या स्किल डेवलपमेंट हो, उसमें जो छात्र छात्रा है उनके साथ मैक्सिमम जो ओरल डिस्कशन होता है वो हिंदी से भी होता है, तो बच्चे समझते हैं।
हम्म, हम्म।
अगर ऐसे बीटेक प्रोग्राम है जहाँ पे हम कुछ वर्ड्स माने कुछ ट्रेनिंग या प्रेजेंटेशन इंग्लिश में है, वो प्रेजेंटेशन जब भी इंग्लिश होता है, लेकिन हमारे हिंदी में ही सारा कार्यक्रम होता है, ट्रेनिंग होता है, प्रशिक्षण होता है।
अच्छा अच्छा। तो मतलब एक उसके लिए सहज होगा कि वो संस्थान में यदि आपकी जाए, कई बार होता यह है कि जी जी जी, कई बार वातावरण में जब वो देखता है कि आंग्ल भाषा का उपयोग हो रहा है या अंग्रेजी का ज़्यादा उपयोग हो रहा है, तो वो थोड़ा सा अपने आप को असहज पाता है।
हाँ हाँ, वो समझ सकता है नहीं करता तो हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो मेरा यही आपसे जिज्ञासा थी क्योंकि हमारे दर्शक जब इस कार्यक्रम को देख रहे हैं तो उनके अंदर भी ये बात आ रही होगी, क्योंकि मीडियम जब आपका सहज होता है तो व्यक्ति उसको ग्राह्य करता है, जल्दी समझता है।
हाँ। जी जी।
और अभी जो नई शिक्षा नीति आई है उसमें भी मातृभाषा पे ज़्यादा फोकस है।
करने का
तो पातो साहब, बहुत ही एक हमारे बीच में एक बहुत स्वस्थ चर्चा हुई आपके संस्थान को लेकर के, सिपेट को लेकर के, उसकी उपयोगिता को लेकर के आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमें उपलब्ध कराई, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं।
जी। जी। जी।
तो साथियों, जैसा कि उद्योग जगत के इस श्रृंखला में आपने सीपेट और सीपेट से जुड़ी जानकारियों के बारे में आपने जानकारी ली, मालूमात की आपने, और हमने पूरी कोशिश की कि सीपेट संस्थान जो है क्या-क्या आपको उपलब्ध करा सकता है, वो जानकारी आप तक पहुंची होंगी। आप इस जानकारी को ग्रहण करते हुए आप अपने जीवन में इस प्रकार के निर्णय भी ले सकते हैं और संस्थान से संपर्क भी कर सकते हैं। तो अब हमें दीजिए इजाज़त, क्योंकि समय अब हमें आगे बढ़ने की अनुमति नहीं दे रहा है। नमस्कार।
नमस्कार।